नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फोकस पावर पे। तो आज की जो जॉब अपडेट है वो है Steel Authority of India की तरफ से। Rourkela जो Steel Plant है Steel Authority of India का, वहाँ से ये नोटिफिकेशन आउट किया गया है। तो क्या क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, कितनी फॉर्म की फीस रहने वाली है और कितनी पोस्ट पे वैकेंसीज निकाली गई है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है इसमें, जो आप सैलरी भी आप देख पा रहे होंगे, बहुत ही अच्छी सैलरी इसमें आपको मिलने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप पोस्ट की डिटेल्स देख लेते हैं, कौन कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। तो सबसे पहले ऑपरेटर कम टेक्नीशियन में टोटल बीस पोस्ट है। कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं, आप, आपकी जो भी कैटेगरी है, U R E W S, O B C, S C, P W D category में आते हैं या E S M ex service man में आते हैं, तो उसके अनुसार भी आप देख सकते हैं। तो पहली पोस्ट है बॉयलर ऑपरेटर की, सेकंड पोस्ट है operator cum technician electrical supervisor की पोस्ट है, ये फॉर माइनिंग्स ओनली। तो यहाँ पे मेंशन भी किया गया माइनिंग्स के लिए है या किस तरीके से है, उसमें भी मेंशन किया गया। तो टोटल दस पोस्ट है इसमें। नेक्स्ट चलते हैं टेक्नीशियन की पोस्ट पे, जो कि इलेक्ट्रीशियन के लिए टोटल पच्चीस पोस्ट है। बाकी आप कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख सकते हैं। फिटर ट्रेड के लिए अट्ठाईस पोस्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दस पोस्ट है, मशीनिस्ट के लिए दस पोस्ट है, डीजल मैकेनिक के लिए चार पोस्ट है और कोपा ट्रेड के लिए तीन पोस्ट है। डीजल मैकेनिक और कोपा ट्रेड में यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया फॉर माइंस ओनली, तो माइंस के लिए ये दो पोस्टें निकाली गई हैं। बाकी आप ये सब देख सकते हैं और जो भी आप जिस भी कैटेगरी से आते हैं उसमें भी आप देख सकते हैं। एज रिलैक्सेशन जो आपको मिलता ही है सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसीज में थ्री ईयर फाइव ईयर्स का जो एज रिलैक्सेशन होता है वो आपको मिल जाएगा। अब देखते हैं क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई कौन से ट्रेड के लिए। तो ऑपरेटर कम टेक्नीशियन जो बॉयलर ट्रेड है, तो आपकी मैट्रिकुलेशन के साथ तीन सा तीन ईयर का जो फुल टाइम डिप्लोमा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, इलेक्ट्रिकल से, केमिकल से या पावर प्लांट प्रोडक्शन से, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग से होना चाहिए। और फर्स्ट क्लास बॉयलर अटेंडेंट का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट अट्ठारह से तीस है, ये जनरल कैटेगरी के लिए, बाकी आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर के लिए भी सेम है, डिप्लोमा मांगा गया है थ्री थ्री इयर्स का फुल टाइम डिप्लोमा मांगा गया है। और बाकी आपके पास इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजरी का सर्टिफिकेट चाहिए माइनिंग में, तो ये भी आपके पास मांगा गया है। और वन ईयर का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है high tension low tension system line में, इंस्टॉलेशन में, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब जो टेक्नीशियन की वैकेंसीज है, असिस्टेंट अटेंडेंट कम टेक्नीशियन, तो जिस ट्रेड में आप अप्लाई करेंगे उस ट्रेड से आपका आईटीआई होना कंपलसरी है, फुल टाइम आईटीआई। फिटर के लिए करोगे तो फिटर ट्रेड से, इलेक्ट्रीशियन के लिए electrician, electronics, machinist, diesel mechanic, computer operator, programmer.
तो इन ट्रेड से आप अप्लाई करेंगे, उसी ट्रेड का आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट होने वाला है। तो जो डीजल मैकेनिक ट्रेड है उसमें केवल डीजल मैकेनिक वाले ही अप्लाई कर पाएंगे, मोटर मैकेनिक वाले इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये यहाँ पे क्लियरली बता देता हूँ आपको यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ डीजल मैकेनिक ही मेंशन किया गया क्वालिफिकेशन में, तो डीजल मैकेनिक वाले ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो भी आपका एक्सपीरियंस वगैरह है, सबमिटिंग एप्लीकेशन है, क्लोजिंग डेट जो है वो है सोलह दो सोलह बारह दो हज़ार तेईस। तो सोलह दिसंबर तक ये फॉर्म भरे जाएंगे, तो तब तक उससे पहले कि आपके जो भी सर्टिफिकेट होंगे वो इससे पहले की आपके होने चाहिए। अब यहाँ पे जो मेन है आप सैलरी देख पा रहे होंगे, तो सैलरी का आप सीटीसी देखोगे तो दस टेन पॉइंट फोर लैक्स का है अप्रॉक्स एनुअल सीटीसी और नाइन पॉइंट नाइन लैक्स का अप्रॉक्स एनुअल सीटीसी आपका होने वाला है। तो काफ़ी अच्छी वैकें अच्छी सैलरी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है, आपका एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, हंड्रेड क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव टाइप का, हिंदी इंग्लिश में दोनों में आपका होने वाला है, जिसमें से आपका टेक्निकल और पचास परसेंट जनरल अवेयरनेस, यानी कि जिस ट्रेड से आप अप्लाई कर रहे हैं उस ट्रेड के पचास क्वेश्चन और पचास क्वेश्चन आपके जनरल अवेयरनेस के होने वाले हैं। तो दो सेगमेंट में ये एग्जाम होगा, नब्बे मिनट का एग्जाम होने वाला है। ट्रेड टेस्ट भी होगा इसमें, स्किल टेस्ट के लिए वन थर्ड कैंडिडेट को बुलाया जाएगा और उसके बाद आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा सीबीटी के बेस पे, तब आपको बुलाया जाए। और फिजिकल स्टैंडर्ड क्या है ये आप देख पा रहे होंगे, मेल के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट, फीमेल के लिए 143, वेट 45 मेल के लिए, फीमेल के लिए 35, चेस्ट मेजरमेंट है। इसके बाद विजुअल जो आई साइट चेक करेंगे, कलर विजन वगैरह, वो सब आपका यहाँ पे मेंशन किया गया है कि किस कैटेगरी का आप एलिजिबल होने वाले हैं। अब देखते हैं एप्लीकेशन फ़ीस और प्रोसेसिंग फ़ीस का क्या है। तो अगर आप ऑपरेटर कम टेक्नीशियन में अप्लाई कर रहे हैं तो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये फीस है, एससी एसटी और एक्स सर्विसमैन के लिए डेढ़ सौ है। अगर टेक्नीशियन के लिए कर रहे हैं तो तीन सौ रुपये जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए और सौ रुपये फीस है S C S T P W D candidate के लिए। ऑनलाइन ऑनलाइन उसमें आप पेमेंट कर सकते हैं। टेस्ट जो सेंटर है वो आप अप्लाई करना है, जब आप फॉर्म भरोगे तो उस टाइम पे आपको दिखा दिखा देगा क्या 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 ऑप्शन आते हैं। अप्लाई कैसे करना है ये यहाँ पे वेबसाइट दी गई है, जिस वेबसाइट पे जाके करियर पेज पे आप जाके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी आज की update steel authority of India के Rourkela के वैकेंसीज के लिए रिगार्डिंग। और लास्ट डेट भी आपको एक बार और रिमाइंड करा देता हूँ, सोलह बारह को आपका ये लास्ट डेट है। फॉर्म अप्लाई शुरू हो जाएंगे इसके बीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से, तो अभी एक दो दिन में इसके फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।